बीएसटीसी से जुड़े समस्त साथियों को नमस्कार। साथियों, बीएसटीसी संपूर्ण कोर्स की फीस कितनी है? सत्र 2019-20 और 20-21 में बीएसटीसी से पास आउट होने वाले विद्यार्थियों को बीएसटीसी फर्स्ट ईयर एवं सेकंड ईयर की फीस कितनी देनी होगी? इसी के साथ में प्राइवेट कॉलेज और सरकारी कॉलेज की फीस में क्या अंतर है? कॉलेज वाले आपसे कितनी अतिरिक्त फीस और वसूल कर सकते हैं? इसके संबंध में आज इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो साथियों, संपूर्ण जानकारी के लिए जुड़े रहिए आज इस वीडियो के साथ में अंत तक। यदि हमारे चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो इस प्रकार की तमाम अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि इस सीरीज की आगे आने वाली वीडियोज़ में हम आपको बताएंगे कि बीएसटीसी और पीटीटी में स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कैसे करें। इसी के साथ में सिलेक्शन होने के बाद में आपको लेसन प्लानिंग कैसे करनी है, कॉलेज में टीचिंग आपकी क्या होगी, इसी के साथ स्कूल इंटर्नशिप अलॉटमेंट कैसे कराएं और अपना इच्छित स्कूल इंटर्नशिप के लिए कैसे प्राप्त करें, इंटर्नशिप की डायरी मेंटेन कैसे करें, इससे रिलेटेड तमाम वीडियोज इस सीरीज में आगे आने वाली हैं। इस सीरीज की एक भी वीडियो आपसे मिस नहीं हो, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। तो साथियों, अब हम चलते हैं आज के इस मेन टॉपिक की तरफ। यदि बीएसटीसी फर्स्ट ईयर्स फीस की यदि हम बात करें तो साथियों, इससे पूर्व की हमारी जो अपलोडेड वीडियो है उसमें भी हमने आपको बताया था, जो कि बीएसटीसी के रिजल्ट के आउट होती हमने आपको अपडेशन दे दी थी कि बीएसटीसी के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन फीस दो हज़ार रुपये और इसके बाद में कॉलेज अलॉटमेंट फीस आपकी लगेगी चौदह हज़ार पाँच सौ पचपन। लेकिन बहुत से साथियों को इसमें डाउट हुआ और उन्होंने कहा कि आपने दो हज़ार रुपये फीस बताई थी जबकि काउंसलिंग फीस तीन हज़ार रुपये। साथियों, आप इस गणित को समझें। बीएसटीसी संपूर्ण कोर्स की जो फर्स्ट ईयर की फीस है, अब चाहे इनमें से आप ऊपर दो हज़ार कर दे या नीचे चौदह हज़ार पाँच सौ पचपन या काउंसलिंग की तीन हज़ार करके नीचे तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन, अर्थ अर्थात कहने का है फीस वही साढ़े सोलह हज़ार के आसपास बनती है। बंधुओं, रजिस्ट्रेशन फीस बढ़ाने का सीधा सा कारण यही था कि कम संख्या में परीक्षार्थी काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन कराएं, केवल वे ही परीक्षार्थी रजिस्ट्रेशन कराएं जिनको संभावना है कि उनको कॉलेज अलॉटमेंट हो जाएगा। इसके अलावा यदि अधिक परीक्षार्थी रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो इससे बीएसटीसी को भी फायदा है, क्योंकि पाँच या छः महीने तक आपकी रजिस्ट्रेशन फीस वापस लौटती है, तब तक रेवेन्यू में इंटरेस्ट के रूप में इजाफा तो होता ही है। तो साथियों, अब हम बात कर लेते हैं सत्र दो हज़ार उन्नीस बीस के फर्स्ट ईयर की फीस के विषय में।
तो यहाँ आप देख पा रहे हैं, काउंसलिंग फीस आपसे तीन हज़ार रुपये ली जा चुकी है। अब कॉलेज अलॉटमेंट फीस भी बहुत से साथी जमा करा चुके हैं, तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये। अब आपसे एक चीज़ स्पष्ट कर दें, अब आपसे कॉलेज वाले कुछ अतिरिक्त कॉलेज फीस भी वसूल करेंगे। रिपोर्टिंग के वक्त ही बहुत से कॉलेजेज ने आपसे फीस के नाम पे कुछ दो से तीन हज़ार रुपये तो ले चुके होंगे। अब आगे भी साथियों आपसे कुछ फीस ली जा सकती है। आपको बता दें, यदि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिले हैं, डाइट मिली है, तो आपकी टोटल जो सत्र पर्यंत की कॉलेज फीस है वो पाँच हज़ार के आसपास ली जाएगी। लेकिन प्राइवेट शिक्षण संस्थानों में यह फीस दस हज़ार रुपये तक भी ली जा सकती है। बंधुओं, इस प्रकार से आपकी जो टोटल फीस है वो इक्कीस हज़ार से और पच्चीस या छब्बीस हज़ार तक हो सकती है बीएसटीसी फर्स्ट ईयर की। अब एक बार आपको डिटेल से बता देते हैं कि जो कॉलेज वाले आपसे फीस लेंगे, डाइट के आधार पर ही बता रहे हैं, तो ये पाँच हज़ार रुपये किस बात के लेते हैं। यदि इनको देखें तो इनमें आप देखिए, स्काउट के नाम पे आपसे एक हज़ार साठ रुपये लिए जाएंगे। डीडीएमसी ये विकास शुल्क होता है, डेवलपमेंट मेंटेनेंस चार्ज होता है, इसके नाम पे आपसे पच्चीस सौ रुपये लिए जाएंगे। एग्जाम फी के नाम से दो सौ अस्सी रुपये, अन्य शुल्क में दो सौ रुपये, बैग के लिए दो सौ रुपये, डाइट से या अर्थात कॉलेजेस से जो आपको किताबें दी जाएंगी उनके लिए भी आपसे पाँच सौ पचास रुपये, कॉलेज आईडी के नाम से आपसे पचास रुपये, और कॉलेज ड्रेस यदि आप एक लेते हैं तो पाँच सौ और यदि दो ड्रेस लेते हैं तो एक हज़ार रुपये अतिरिक्त आपसे वसूल किए जाएंगे। तो साथियों, ये थी बीएसटीसी ईयर की फीस, जिसमें आपसे कुल टोटल इतने पैसे वसूल किए जाएंगे। लगभग ये आंकड़ा इक्कीस से छब्बीस हज़ार रुपये का होगा। गवर्नमेंट कॉलेज है तो आपसे इक्कीस हज़ार रुपये और प्राइवेट कॉलेज है तो लगभग छब्बीस हज़ार रुपये लिए जाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं बीएसटीसी सेकंड ईयर कोर्स में आपसे कितनी फीस ली जाएगी। बीएसटीसी सेकंड ईयर की फीस यहाँ आप अच्छी तरह देख सकते हैं। इनमें आपसे ट्यूशन फीस के नाम से, शिक्षण शुल्क के नाम से नौ हज़ार रुपये लिए जाएंगे। इसके अलावा छात्र कोष में आपसे सात हज़ार दो सौ पचास रुपये लिए जाएंगे। फीस वही लगभग साढ़े सोलह हज़ार के आसपास आपकी होगी। बंधुओं, ये छात्र कोष शुल्क क्या होती है, एक बार इस छात्र कोष शुल्क को भी आप समझ लें। इसमें पंजीयन के नाम से आपसे सौ रुपये, कॉशन मनी के नाम से सौ रुपये, बिजली बिल के पंद्रह सौ रुपये, गृह परीक्षा के नाम से पाँच सौ रुपये, खेलकूद पाँच सौ रुपये, वाचनालय पाँच सौ रुपये, प्रयोगशाला पाँच सौ रुपये, शैक्षिक तकनीकी सात सौ रुपये, कंप्यूटर आठ सौ रुपये और आकस्मिक खर्चे के लिए सत्रह सौ पचास रुपये। ये छात्र कोष की जो बहत्तर सौ पचास रुपये की फ़ीस है उसकी डिटेल है। तो कुल मिलाकर के सेकंड ईयर में भी आपसे लगभग वही साढ़े सोलह हज़ार रुपये के आसपास कलेक्ट किए जाएंगे। अर्थात कुल मिलाकर यदि बात करें तो कुल फीस फीस टू ईयर की आपकी तैंतीस हज़ार रुपये हो जाती है। अब चाहे इसमें आपको सरकारी कॉलेज मिले या प्राइवेट कॉलेज मिले, तैंतीस हज़ार रुपये की फ़ीस तो आपको लगेगी। अब प्राइवेट और कॉलेज की फ़ीस में बस इतना ही अंतर समझिए, प्राइवेट कॉलेज में जहां टू ईयर के आपके लगभग बीस हज़ार रुपये लगेंगे, वहीं गवर्नमेंट कॉलेज में आपको टू ईयर के कॉलेज फीस के नाम से केवल दस हज़ार रुपये ही लगेंगे। तो बंधुओं, एक बात स्पष्ट रूप से समझ लें, आपकी जो टोटल फीस है टू ईयर बीएसटीसी की, वो विद कॉलेज फीस के चालीस से बयालीस हज़ार तो गवर्नमेंट कॉलेज में और पचास से बावन तिरपन हज़ार रुपये आपकी प्राइवेट कॉलेज में टोटल पड़ेगी। तो इस प्रकार से कुल आपकी जो बीएसटीसी की फ़ीस है वो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में बताए गए अनुसार होने वाली है। एक बार की आप जो सेकंड ईयर के अंतर्गत लगने वाली कॉलेज फीस है उसकी डिटेल भी एक बार देख लें। सेकंड ईयर में भी फर्स्ट ईयर की तरह आपसे इसी प्रकार से ये फीस ली जाएगी, लेकिन साथियों इसमें एक बात स्पष्ट रूप से समझ लें, इसके अतिरिक्त प्रत्येक छात्र से ढाई सौ रुपये अकादमिक संबलन के नाम से भी लिए जाते हैं। ये ढाई सौ रुपये इस टोटल फीस से बिल्कुल अतिरिक्त या अलग हैं। तो बंधुओं, बीएसटीसी फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर टू ईयर की जो आपकी फ़ीस है वो उपरोक्त बताए गए अनुसार होने वाली है। फिर भी किसी भी साथी को इसमें डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम आपके कमेंट के रिप्लाई के आधार पर उस प्रॉब्लम के समाधान का प्रयास करेंगे। साथियों, अभी आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हमारे इस चैनल पर पीटीटी और बीएसटीसी वाले साथियों के लिए आगे आने वाली सीरीज की जो वीडियो हैं उनमें हम आपको बताएंगे कि अभी आपको स्कूल और कॉलेज में किस प्रकार से तैयारी करनी है, स्कूल में आपके लिए क्या होगा और कॉलेज में जा कर के आपको क्या करना होगा। इसके साथ में स्कॉलरशिप के लिए आपको आवेदन कैसे करना है, इसके अतिरिक्त में आपको पीटीटी और बीएसटीसी से रिलेटेड सिलेबस के संबंध में भी बताया जाएगा। साथियों, पीटीटी और बीएसटीसी के राजस्थान के परीक्षार्थियों को समर्पित यह चैनल आपकी प्रत्येक समस्या के पूर्व में ही समाधान का प्रयास करता है। तो इस प्रकार की तमाम अपडेट्स को समय से पूर्व पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। आज की इस वीडियो में साथियों बस इतना ही। नमस्कार।
सब्सक्राइब कीजिए GYANDHARA HARSOLI चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियोज आपको सबसे पहले मिले।
अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए।